जमीनें चमन गुल खिलाती है क्या क्या बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। नमस्कार, आदाब, जोहार। झारखंड की राजधानी रांची में इस वक्त हॉकी का महाकुंभ शुरू हो गया है। मैं बता दूँ, अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला शुरू हो गया है सत्ताईस तारीख से यहाँ पर मोराबादी में मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम इस वक्त हॉकी की रवानी से भरपूर है। मेजबान भारत सहित यहाँ पर चाइना, कोरिया, मलेशिया, जापान और थाईलैंड की टीमें हिस्सा ले रही है। अभी तक मैं बता दूँ, कुल छः मुकाबले खेले गए हैं। सत्ताईस तारीख को तीन मुकाबला हुआ और फिर अट्ठाईस तारीख को तीन मुकाबला हुआ। इस मुकाबले में भारत का जहाँ तक सवाल है, भारत का मुकाबला पहले थाईलैंड से हुआ था, जिसमें भारत ने थाईलैंड को एक के मुकाबले सात गोल से पराजित किया। दूसरा मुकाबला भारत का मलेशिया से हुआ, जिसमें भारत ने मलेशिया को शून्य के मुकाबले पाँच गोल से पराजित किया। तो इस तरह से भारत की तरफ़ से कुल बारह गोल हुए और भारत के विरुद्ध मात्र एकमात्र गोल थाईलैंड की तरफ़ से हुआ। लेकिन इस प्रतियोगिता की सबसे बड़ी खूबी रही, जो सबसे बड़ी खासियत रही, वह रही हैट्रिक संगीता कुमारी का हैट्रिक। मैं बता दूँ, संगीता कुमारी, ये वही संगीता कुमारी हैं जो सिमडेगा की एक ज़िले के सुदूर क्षेत्र करंगाबाड़ी से आती है और इसी मैदान पे लगभग आज से दस वर्ष पहले जब स्कूली टीम से आई थी तो उन्होंने अपनी हॉकी टीम से धूम मचा दिया था और आज फिर वही संगीता कुमारी अपनी हॉकी का स्टिक का जादू इस मैदान पर दिखा रही हैं। दूसरी जो दो और खिलाड़ी जो यहाँ पर झारखंड की तरफ़ से पार्टिसिपेट कर रही हैं भारतीय महिलाओं की टीम में, इसमें है निक्की प्रधान ओलंपियन, रियो ओलंपिक की निक्की प्रधान, जिन्होंने रियो ओलंपिक में खेला था भारत की तरफ़ से। ये रांची से लगभग 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर दूर खूंटी जिला के रहने वाली हैं। और तीसरी खिलाड़ी हैं सिमडेगा के ही सलीमा टेटे, ये भी सिमडेगा ज़िले से एक सुदूर गाँव के रहने वाले हैं। और इन्होंने भी हॉकी को बहुत नज़दीक से खेला है और कहा जाए तो हॉकी को ज़ीरो से लेकर ऊपर तक, शिखर तक पहुँचाया है। इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी रहने के बावजूद भी सलीमा टेटे बचपन में कहा जाता है कि बाँस के स्टिक से हॉकी बना के खेलती थी और आज यहाँ हॉकी में इनका जो स्टिक का जादू है, सिर चढ़ के चढ़ के बोल रहा है। तो अभी तक मैं बता दूँ, इस प्रतियोगिता में कुल दो हैट्रिक जमा गया जमाया गया है। पहला भारत की तरफ़ से संगीता कुमारी ने हैट्रिक जमाया था थाईलैंड के विरुद्ध में और दूसरा हैट्रिक जो जमाया गया था वो चाइना के जोंग नियागी के द्वारा, इन्होंने भी हैट्रिक जमाया। तो अभी तक कुछ पर, पर, इस प्रतियोगिता में कुल 27 गोल हो चुका है और बहुत ही प्रतियोगिता इस वक्त अपने उफान पर है। दर्शकों की काफ़ी भीड़ आ रही है और न सिर्फ रांची बल्कि गुमला, सिमडेगा, खूंटी से स्कूल के बच्चे बस में आके यहाँ आ रहे हैं और इस मैच का लुत्फ आनंद उठा रहे हैं। तो ये मैं बता दूं, मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा जो स्टेडियम का नाम है, ये वही जयपाल सिंह मुंडा हैं जिनको हाथों में भारतीय हॉकी टीम की कप्तान थी। उन्नीस सौ अट्ठाईस ओलंपिक में जो भारतीय हॉकी टीम आम्स्टर्डम में जा रही थी हॉलैंड की राजधानी में हॉकी खेलने के लिए, तो इसी व्यक्तित्व के, इसी महान सपूत के हाथ में हॉकी, भारतीय हॉकी टीम की कप्तान थी। तो इस तरह से आज जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी के मुकाबले से गुलजार है और वो भीड़ क्यों ना हो, क्योंकि झारखंड में पहला बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला हो रहा है। महिला एशिया कप हॉकी ट्रॉफी का ये मुकाबला बहुत ज़बरदस्त इस वक्त जुनून पर है, कहा जाए या यूं कहा जाए उफान पर है। इससे पहले अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला उड़ीसा के भुवनेश्वर में हुआ और राउरकेला में हुआ था, जबकि 2017 में उड़ीसा में हुआ था विश्व कप हॉकी पुरुषों का, और 2023 में कुछ मुकाबले उड़ीसा के भुवनेश्वर में खेले गए थे, कुछ राउरकेला में खेले गए थे। लेकिन कोई अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला झारखंड में पहली बार हो रहा है, तो ये झारखंड वासियों के लिए एक बहुत अच्छा यहाँ अवसर है हॉकी के गुण को सीखने के लिए। जो बच्चे खास करके जो गुमला से आते हैं, सिमडेगा से आते हैं, खूंटी से आते हैं, जहाँ हॉकी सिर चढ़ के बोलता है। तो आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको इस मुकाबले की नवीनतम स्थिति से आपको अवगत कराते चलूँगा। नमस्कार, thank you.